आप ये देखिए आपकी इंडस्ट्री में टॉप पर कौन है। जो कंपनी, जो व्यक्ति टॉप पर है उसको अपना आदर्श बनाइए और देखिए क्या टॉप थ्री में आने की आपकी संभावना बन सकती है अगले 15-20 वर्ष में। अगर उस इंडस्ट्री में टॉप थ्री पर ऑलरेडी कोई है तो कम से कम अगर आप टॉप थ्री में आने का प्रयास करेंगे तो आप टॉप टेन में तो आ ही जाएँगे। 10-15 वर्ष का समय बहुत होता है साहब। अगर 10-15 वर्ष किसी भी इंडस्ट्री में आप लगातार काम करें और जो उस पर आदर्श है, टॉप पर बैठा हुआ है, उसके आप पद चिन्हों पर चलें, उसके काम करने के तरीके को देखें। और कई लोग कहते हैं साहब ये तो कॉपी करना हो जाएगा, मैं उसको कॉपी करूँगा, मेरी ओरिजिनलिटी कहाँ रह जाएगी। देखिए ऐसा है, अगर थॉमस अल्वा एडिसन ने दस हजार बार एक्सपेरिमेंट करके एक बल्ब का निर्माण कर दिया, आविष्कार कर लिया, तो अब आपको दस हजार बार एक्सपेरिमेंट करके बल्ब बनाने की जरूरत नहीं है। मार्केट से जाके पचास रुपए का खरीद लाइए साहब, अब इतना मेहनत करने की जरूरत नहीं है। आजकल स्मार्ट वर्क का जमाना है, आजकल वो जमाना नहीं है कि आप शुरू से लकीर के फकीर बने और जो संघर्ष व्यक्ति ने किया वही संघर्ष से आप गुजरे। आप देखिए उनकी स्ट्रेटजी क्या है, उनकी मार्केटिंग स्ट्रेटजी क्या है, उनकी प्रमोशनल स्ट्रेटजी क्या है, वो कितना मार्जिन पे काम कर रहे हैं, उनका मार्जिन लो है, वॉल्यूम हाई है या उल्टा है, वॉल्यूम लो और मार्जिन हाई रखते हैं। क्या वो क्वालिटी पर फोकस करते हैं या क्वांटिटी पर फोकस करते हैं? क्या उन्होंने अपने प्रोडक्ट का बाइफर्केशन किया हुआ है या एक सिंगल फ्लैगशिप प्रोडक्ट पर काम कर रहे हैं? किस कैटेगरी में काम कर रहे हैं, उस कैटेगरी की सब कैटेगरी क्या है, उसमें और क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं, आप उनसे बेहतर क्या दे सकते हैं या उनके इक्विवेलेंट क्या दे सकते हैं। और जब आप बड़े से कंपीट करेंगे तो आप क्वालिटी भी वैसी मेंटेन करेंगे, आप बाकी चीजें भी वैसी मेंटेन करेंगे। और जो व्यक्ति उस बड़े को अफोर्ड नहीं कर पाएगा, अगर उसको सेकेंड ग्रेड का कोई ऑप्शन मिलेगा, वो तुरंत आपको एक्सेप्ट कर लेगा। और देखिए कि कौन सी ऐसी निश मार्केट है जो उसकी मार्केट है और आप अपने लिए निश मार्केट क्या तैयार कर सकते हैं। कई कंपनियाँ ऐसी चल रही हैं जिन्होंने केवल एक फ्लैगशिप प्रोडक्ट बनाया और उस एक फ्लैगशिप प्रोडक्ट ने ही करोड़ों का बिजनेस उनको करके दे दिया। पार्ले की एक टॉफी आया करती थी, आपने देखा होगा, उस एक टॉफी ने, जो कच्चा आम टाइप का टॉफी हुआ करता था, एक टॉफी ने ही उनको कई सौ करोड़ का रिवेन्यू दिया, सिर्फ एक फ्लैगशिप प्रोडक्ट, क्योंकि बहुत सस्ता प्रोडक्ट है, चल रहा है और सब लोग उसको खरीदने लगे। आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ, उन्हीं दुकानों पर, उन्हीं रिटेलर्स पर जहाँ पर उनका एक प्रोडक्ट जा रहा था, बाकी प्रोडक्ट भी उन्होंने डालने शुरू कर दिए और फिर क्योंकि बड़ी कंपनी है मैनेज कर पाई। कई लोगों ने उनको ही कॉपी किया और वैसे ही प्रोडक्ट उसी रेंज में लाने की कोशिश करी और वो सफल होने शुरू हो गए, क्योंकि लोगों को मल्टीपल डिमांड या ऑप्शन चाहिए होती हैं। आप देखिए कि आप जिस इंडस्ट्री में हैं उस इंडस्ट्री में क्या बदलाव कर सकते हैं। दूसरा, अमीर बनने का कोई शॉर्टकट नहीं है साहब। कई लोग कहते हैं साहब कोई आसान रास्ता बता दिया जाए। अमीर बनने के लिए आसान रास्ते पर फोकस मत करिए। अमीर बनने के लिए उन रास्तों पर चलने की कोशिश करिए जो रास्ते सफलता के तरफ लेकर के जाते हैं, और सफलता के रास्ते अक्सर लंबे होते हैं, अक्सर पथरीले होते हैं, अक्सर मुश्किल होते हैं। उन रास्तों को चुनिए। देखिए कि आपने लॉन्ग टर्म विजन कितना, कितने दिन का बनाया कि कितने दिन में आप अमीरी हासिल कर लेंगे। आज आपने बिजनेस शुरू किया और अब आप कहते हैं अगले छह महीने में मैं पचास करोड़ का एम्पायर खड़ा कर लूँगा, जबकि आपकी बिजनेस में इनिशिएट करने की या जो स्टार्टिंग कॉस्ट है वो पचास लाख भी नहीं है, तो कैसे आप पचास करोड़ पे पहुंच जाएंगे? पाँच दस पंद्रह वर्ष पहले नाम कमा लीजिए, इंडस्ट्री में अपने आप को स्टैब्लिश कर लीजिए, और इंडस्ट्री में स्टैब्लिश करने के बाद, आपका नाम हो जाने के बाद आपको सोचना नहीं पड़ेगा कि पैसा कहां से आएगा। आप हैरान होंगे ना जाने कहां कहां से पैसा आ रहा होगा। अपने नाम पर, अपनी कंपनी के नाम पर, अपने आप को ब्रांड बनाने पर फोकस करिए, ना कि किसी एक प्रोडक्ट एक सर्विस पर फोकस करके आप अपने आप को आगे बढ़ाएं। बढ़ा सकते हैं प्रोडक्ट और सर्विस पर भी, लेकिन कोशिश ये करिए आपका अपना नाम हो जाए, आपकी कंपनी का नाम हो जाए, और फिर आहिस्ता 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 आप अमीरी के रास्ते पर जा पाएं। अमीरी में एक सीक्वेंस है, उस सीक्वेंस को समझिए। क्या सीक्वेंस है? पहला स्टेज अचीव करना थोड़ा टफ होगा, और जितना टाइम आपको पहली स्टेज पे अचीव करने में लगेगा उसकी टेन एक्स स्टेज को अचीव करने में उतना टाइम लगेगा। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए आपको एक करोड़ कमाने में एक साल का समय लगा, तो अगला साल अगर आप उसी फ्रीक्वेंसी से काम करते रहते हैं तो दस करोड़ हो जाएगा, यानी टेन टाइम अचीवमेंट हो सकती है। अगले बार अगले एक साल में वो टेन टाइम हो जाएगा, यानी हंड्रेड करोड़ भी पहुंच सकता है, अगर आप सीक्वेंस को समझ पाएं। क्योंकि पहली स्टेज अचीव करना उसमें समय ज्यादा लगता है। आपने देखा वॉरेन बफेट के बारे में या दुनिया के जो अमीर लोग हैं उनके बारे में पढ़ा होगा, सुना होगा, जितना उन्होंने अपने पचास साल में अचीव किया, लास्ट के पांच साल में उतना अचीव कर लिया। मतलब पांच साल की ग्रोथ और पिछले पचास साल की ग्रोथ दोनों बराबर हो गई। कारण क्या था? क्योंकि पांच साल में अब उन्हें वो एक्सपीरियंस पचास साल का था, उन्हें इन्वेस्टमेंट के नियम मालूम थे, और उन्होंने जो पहले पैसा इन्वेस्ट किया था उन्होंने उस अपॉर्चुनिटी के लिए रखा जो अपॉर्चुनिटी उन्हें पचास साल बाद मिली। जैसी अपॉर्चुनिटी मिली तुरंत उसमें इन्वेस्ट कर दिया और उनका पैसा पचास गुना हो गया। आप भी कर सकते हैं और ये हर कोई कर सकता है। शुरुआत में थोड़ा सा मुश्किल आएगी, शुरुआत के पहले पाँच दस वर्ष हो सकता है आपकी अमीरी के संघर्ष भरे हो, उतार चढ़ाव ज्यादा हो, चीजें आपके हिसाब से ना हो, लेकिन लगातार काम करते रहिए। निरंतरता ही सफलता की कुंजी है। अगर आपको वाकई सफल होना है, वाकई अमीर बनना है, वाकई पैसा कमाना है, लगे रहिए, रुकना नहीं है, छोड़ना नहीं है। क्विट कर देने वाले लोग कभी अमीर नहीं बनते हैं और अमीर बनने वाले लोग कभी क्विट नहीं करते साहब, लगे रहते हैं। कब तक नहीं होगा, मैं हार मानूंगा नहीं जब तक होगा नहीं। वो मैंने कहानी सुनाई थी ना कि एक व्यक्ति था, जब जब नाचता था बारिश होती थी। तो लोगों ने कहा कि जब जब नाचता बारिश होती और जब भी कहीं बारिश नहीं होती थी उसे बुला लिया जाता था, वो नाचता रहता था, जब जब नाचता था बारिश हो जाती थी। उस गांव में कई युवा आए, युवाओं ने कहा भाई हम भी ये कर सकते हैं, इसमें ऐसा क्या है। तो तीन युवा थे, उन्होंने कहा कि अभी बुलाने की जरूरत नहीं है, बारिश चाहिए ना, हम नाचेंगे। एक युवा ने नाचना शुरू किया, पांच मिनट हुए, दस मिनट हुए, पंद्रह मिनट हुए, आधा घंटा हुआ, थक गया। दूसरे युवा ने नाचना शुरू किया, उसने और ज्यादा मेहनत की, एक घंटा हो गया, वो भी थक कर बैठ गया। तीसरे युवा ने नाचना शुरू किया, एक घंटा हुआ, डेढ़ घंटा हुआ, वो भी थक गया, वो बैठ गया। फिर उन्हें लगा कि यार अब उसको बुला लेना चाहिए, भाई वो साधु महात्मा जो, वो ऐसा क्या नाचता है कि उसके नाचने से बारिश हो जाती है। उसको बुलाया गया, उसने आया नाचना शुरू किया, दस मिनट हुए, पंद्रह मिनट हुए, आधा घंटा हुआ, एक घंटा हुआ, दो घंटे हुए, पांच घंटे हुए, दस घंटे हुए, नाचता ही जा रहा है और नाचता रहा, नाचता रहा, दस बारह घंटे बाद बारिश हो गई। तो उससे पूछा गया भाई आपके नाचने से बारिश हुई, हमारे नाचने से बारिश नहीं हुई, कारण क्या है? कह रहे बहुत सिंपल है, आप नाच रहे थे बारिश होने के लिए, मैं मैं तब तक नाचता रहता हूं जब तक बारिश ना हो।
यानी मैं तब तक प्रयास करता रहूँगा जब तक मैं अमीर ना बन जाऊँ, मैं तब तक मेहनत करता रहूँगा जब तक मैं सफल ना हो जाऊँ, मैं तब तक रुकूँगा नहीं, मैं तब तक छोड़ूँगा नहीं जब तक मैं अपने टारगेट अचीव नहीं कर लेता। अगर ये सोच होगी, लिख लीजिए, आपको अमीर बनने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती, आप जरूर अमीर बनेंगे। बट निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, निरंतर प्रयास करना पड़ेगा।